Good morning everyone, welcome to Exam Orbit classes. आज है 30 जून और आज के इस सेशन में 30 जून से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की महत्वपूर्ण सुर्खियों पर। टर्की ने स्वीडन और फिनलैंड के नाटो में शामिल होने पर दी अपनी सहमति। टोगो और गैबोन बने कॉमनवेल्थ एसोसिएशन के सदस्य। राजस्थान के सीकर में मिला यूरेनियम का बड़ा भंडार। मुकेश अंबानी ने दिया इस्तीफा, आकाश अंबानी होंगे जियो के नए चेयरमैन। 29 जून को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय उष्णकटिबंधीय दिवस। संस्कृत में अनाउंसमेंट करने वाला पहला एयरपोर्ट बना वाराणसी का लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। हिमाचल प्रदेश सरकार शुरू करेगी single use plastic buy back योजना। इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन के नए अध्यक्ष बन गए हैं मोहम्मद जलूद। नीति आयोग द्वारा लॉन्च की गई भारत की गिग और प्लेटफॉर्म अर्थव्यवस्था पर एक रिपोर्ट। ईरान ने ठोस ईंधन वाला रॉकेट जुलजाना किया लॉन्च। अब फ्रेंड्स डिस्कस कर लेते हैं कल की क्लास का क्विक रिवीजन कि कल हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था। तो फ्रेंड जो पद्मा पुल है इसका उद्घाटन किया गया है बांग्लादेश में। उद्घाटन किसने किया है? तो वर्तमान में जो बांग्लादेश की पीएम यानी कि प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, इनके द्वारा किया गया है। और फ्रेंड जो पद्मा पुल है इसे पद्मा नदी पर बनाया गया है। फ्रेंड जब गंगा नदी पर बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो उसे यहाँ पर पद्मा नाम से जाना जाता है और इसी नदी पर पद्मा पुल बनाया गया है। पक्षी गांव के रूप में मान्यता प्राप्त किस राज्य के मैनार गांव को नई आर्द्र भूमि के रूप में अधिसूचित किया जाना तय किया गया है? तो फ्रेंड जो पक्षी गांव के रूप में मान्यता प्राप्त है ना मेनार गांव, ये राजस्थान राज्य में है। टाटा पावर ने केरल में भारत की सबसे बड़ी पानी पर तैरती हुई सोलर पावर परियोजना की शुरुआत की है और ये केरल में कहाँ पर की गई है? बैक वाटर के ऊपर इस परियोजना की शुरुआत की गई है। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स ने एयरबोर्न डिफेंस सूट की आपूर्ति के लिए बेलारूस की कंपनी के साथ एक समझौता किया है। साओ जोआओ जो उत्सव है ना, इसका जो आयोजन किया जाता है वो गोवा राज्य में किया जाता है। उत्तराखंड राज्य में यूट्रिकुलेरिया फुरसेलेटा नाम के एक कीटभक्षी पौधे की एक दुर्लभ प्रजाति की खोज की गई है। केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से तीन लोगों को सम्मानित किया गया है कर्नाटक सरकार द्वारा। पहले हैं कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री एस एम कृष्णा, इन्फोसिस के संस्थापक नारायण मूर्ति और बैडमिंटन के खिलाड़ी यानी कि प्रकाश पादुकोण को सम्मानित किया गया है। वेंकटरमण कृष्णमूर्ति को वेंकटरमण कृष्णमूर्ति जो है ना, इनका हाल ही में निधन हो गया है और ये वेल, मारुति उद्योग और सेल के अध्यक्ष रह चुके हैं।
केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी के नए अध्यक्ष बन गए हैं नितिन गुप्ता। श्रीलंका जो कि भारत, भारत के उड़ीसा राज्य से रिलेटेड है और ये भारत की पहली के पॉप स्टार बन गई हैं। तो फ्रेंड्स ये था कल का Current Affairs. अगर आप लोगों को डिटेल से जानना है तो कल की class जरूर देख लीजिएगा। चलिए डिस्कस करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन आज की class का। किस देश ने स्वीडन और फिनलैंड के नाटो में शामिल होने पर अपनी सहमति दे दी है? तो फ्रेंड जो नाटो में शामिल होने के लिए जो सहमति दी गई है वो दी गई है टर्की के द्वारा। अगर मैं आपसे पूछूं कि टर्की का अब नया नाम क्या हो गया है तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आगामी परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो टर्की का नया नाम हो गया है तुर्की, जिसे यूएन यानी कि संयुक्त राष्ट्र ने भी अपनी सहमति दे दी है। फ्रेंड्स पहले क्या था कि जो टर्की था ना, जैसे स्वीडन और फिनलैंड ने नाटो में शामिल होने की घोषणा की थी ना, तो टर्की इसके पक्ष में नहीं था। लेकिन हाल ही में एक मैड्रिड में बैठक आयोजित की गई, जिसमें आपको ज्ञात होगा कि मैंने आपको पढ़ाया था कि मैड्रिड में जो बैठक हुई है, जो शिखर सम्मेलन हुआ है ना नाटो का, उसमें गैर सदस्य के रूप में किसने भाग लिया था? तो जापान ने उसमें भाग लिया था। और जापान के पहले प्रधानमंत्री इसमें भाग लिए थे फूमियो किशिदा। वर्तमान में जापान के जो प्रधानमंत्री हैं वो कौन है? फूमियो किशिदा हैं। और उन्होंने मैड्रिड में जो बैठक आयोजित की गई थी ना नाटो शिखर सम्मेलन की, उसमें उन्होंने भाग लिया था। अब याद रखेंगे कि जो टर्की है इसने अपनी सहमति दे दी है। साथ ही में आप सभी को ज्ञात होगा कि नाटो का एक रक्षा समूह है, हम लोगों ने डिस्कस भी किया था इसके बारे में। तो जो नाटो का रक्षा समूह है इसमें शामिल होने वाला पहला गैर नाटो सदस्य बना है दक्षिण कोरिया। याद रखेंगे रक्षा समूह में दक्षिण कोरिया शामिल हो गया है। किसके रक्षा समूह में? नाटो के रक्षा समूह में। अब आप लोग मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि वर्तमान में दक्षिण कोरिया की कैपिटल क्या है। ठीक है, मैसेडोनिया की बात करें तो नाटो में जो सदस्य देशों की संख्या है ना फ्रेंड्स वर्तमान में, तो वो कितनी है? थर्टी है। तो जो नवीनतम सदस्य देश है यानी कि तीसवां जो सदस्य देश है वो है मैसेडोनिया। ये अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है, इसलिए याद रखिएगा। टर्की का नाम याद रखिएगा, चेंज कर दिया गया है, संयुक्त राष्ट्र ने अपनी सहमति भी दे दी है, नाम हो गया है तुर्की। आइए डिस्कस कर लेते हैं आगे। सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं टर्की के बारे में यानी कि तुर्की के बारे में। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप सर्कल में देख पा रहे होंगे, ये है टर्की। टर्की की कैपिटल क्या है? तो टर्की की कैपिटल है अंकारा। टर्की की कैपिटल क्या है फ्रेंड्स? तो अंकारा है। अगर आपसे पूछ लिया जाए टर्की की सीमा ब्लैक सी और मेडिटेरियन सी से लगती है, तो याद रखेंगे, जैसा कि आप सभी मैप में देख पा रहे होंगे कि ब्लैक सी और मेडिटेरियन सी से टर्की की सीमा लगती है। ये अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि मेडिटेरियन सी या ब्लैक सी से किन देशों की सीमा लगती है, तो याद रखिएगा। जब आप बार-बार मैप देखोगे ना तो आपको ईजिली याद हो जाएगा और डेली क्लास लोगे तो आराम से याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे डिस्कस कर लेते हैं। तुर्की की मुद्रा जो है वो तुर्की लीरा है। तुर्की के जो वर्तमान में राष्ट्रपति हैं वो रजब तैयब एर्दोआन है। यह देश यूरेशिया, यूरोप और एशिया में अवस्थित है। जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी देख पा रहे होंगे, ये आधा यूरोप महाद्वीप में है और आधा एशिया महाद्वीप में है। टर्की एक ऐसा देश है जो आधा यूरोप में है और आधा एशिया महाद्वीप में है। चलिए आगे डिस्कस कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं फिनलैंड और स्वीडन की लोकेशन, जिन्होंने नाटो में शामिल होने की घोषणा की थी। कई बार हम लोग क्लास में डिस्कस भी कर चुके हैं। तो ये आप देख पा रहे होंगे, ये है फिनलैंड और ये है स्वीडन। इसके जस्ट बगल से आपको दिख रहा होगा नॉर्वे। साथ ही मैं आपको यहाँ पर एक पॉइंट बना बता दूं कि हाल ही में जो नाटो सहयोगियां हैं ना, जो सहयोगी देश है, उन्होंने अपना एक युद्ध अभ्यास किया था। उसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो बाल्टिक सी में किया गया था। ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना, जो मैंने सर्कल किया है, तो हाल ही में यहाँ पर नाटो सहयोगियों द्वारा एक युद्ध अभ्यास किया गया था। इसके जस्ट ऊपर आप देख पा रहे होंगे बैरेंट सी। फ्रेंड्स आप सभी को ज्ञात होगा कि कुछ समय पहले रसिया के द्वारा हाइपरसोनिक जिरकॉन का अपडेट वर्जन जो सफल परीक्षण किया गया था ना मिसाइल का, हाइपरसोनिक मिसाइल का, वो रसिया ने कहाँ से किया था? तो यहीं से बैरेंट सी से किया था। अच्छा जी, ये बैरेंट सी है ना, ये किसका पार्ट है? तो फ्रेंड्स ये आर्कटिक ओशन का पार्ट है। याद रखेंगे किसका पार्ट है, आर्कटिक ओशन का पार्ट है। रसिया आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर नीचे आपको रसिया दिखाई देगा। चलिए आगे डिस्कस कर लेते हैं नाटो के बारे में। तो फ्रेंड जो ग्रीन कलर से आप लोग देख रहे हो ना, ये नाटो के सदस्य देश है। वर्तमान में नाटो के सदस्य देशों की संख्या कितनी है फ्रेंड्स? तो थर्टी है, याद रखेंगे। और तीसवा सदस्य देश है मैसेडोनिया, क्योंकि नाटो इस समय काफ़ी न्यूज़ में बना हुआ है, तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत महत्वपूर्ण है। आगामी परीक्षाएं जो होने वाली है ना, उसमें आपको नाटो से एक ना एक क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिल जाएगा, ठीक है। नाटो का फुल फॉर्म भी आप सभी याद रखेंगे, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि नाट उत्तर अटलांटिक संधि संगठन। नाटो की स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में की गई थी और नाटो का जो हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय है वो ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। फ्रेंड्स मुख्यालय याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, ये एग्जाम में बार बार पूछ लिया जाता है, मुख्यालय ज़रूर पूछते हैं। जैसे कि आपका अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का हो गया और आपका ये हो गया आईसीसी का हो गया, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है जो अक्सर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। जो नाटो के अध्यक्ष है वो रोब बाउअर है और नाटो के सदस्य देशों की संख्या थर्टी है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया।
तीसवां सदस्य देश मैसेडोनिया बन गया है। एक पॉइंट और याद रखेंगे कि नाटो के जवाब में 1955 में सोवियत संघ, जो कि वर्तमान में रसिया, कौन सी संधि की थी? तो वारसाई की संधि की गई थी नाटो के जवाब में। नाटो की जो आधिकारिक भाषा है वो अंग्रेजी और फ्रांसीसी है। अब आप लोग कमेंट्स बॉक्स में बताइए, क्या भारत नाटो का सदस्य देश है? फ्रेंड्स इसका आंसर दीजिए, क्या भारत नाटो का सदस्य देश है? अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप लोगों को क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। और अगर आप लोगों को क्लास पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। अगर आप लोगों की कोई क्वेरी है तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप सभी हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही आप सभी टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको अपडेट मिलता रहेगा और इस क्लास की पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। हाल ही में गैबोन और किस देश को राष्ट्रमंडल देशों के समूह में शामिल किया गया है? तो फ्रेंड जो राष्ट्रमंडल देशों का समूह है ना, तो जो राष्ट्रमंडल देशों का समूह है ना फ्रेंड्स, इसमें जो देश हैं जो ब्रिटेन के उपनिवेश रहे थे कभी, तो राष्ट्रमंडल देशों का एक समूह बनाया गया था। तो इसमें क्या है, हाल ही में गैबोन और टोगो, इन दो देशों को शामिल किया गया है। ये जो गैबोन और जो टोगो है ना, ये कहाँ पर है फ्रेंड्स? तो ये अफ्रीका महाद्वीप में है। कहाँ पर है? अफ्रीका महाद्वीप में। साथ ही मैं एक ऑप्शन और बता दूं यहाँ पे, आपको ज्ञात होगा कि शंघाई सहयोग संगठन जिसका नौवां सदस्य देश कौन सा बना है फ्रेंड्स, हाल ही में बना है, ये याद रखेंगे। तो जो नौवां सदस्य देश बन गया है ना शंघाई सहयोग संगठन का, वो बना है ईरान। मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। अब आप लोग कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि ईरान की कैपिटल क्या है। आगे डिस्कस कर लेते हैं गैबोन और टोगो के बारे में, क्योंकि पूछा जा सकता है ये राष्ट्रमंडल देशों के समूह में शामिल हो गए हैं। अब जो राष्ट्रमंडल जो कॉमनवेल्थ देश है ना फ्रेंड्स, अब इनकी संख्या कितनी हो गई है, तो टोगो और गैबोन के जुड़ने के बाद 56 हो गई है। कितनी हो गई है? 56 हो गई है, याद रखेंगे। अच्छा, इन दो देशों को जो शामिल किया गया है तो आपको ज्ञात होगा कि 26वीं राष्ट्रमंडल सेना शासन अध्यक्षों की जो बैठक आयोजित की गई थी वो कहाँ पर की गई थी? किगाली रवांडा में। कहाँ की गई थी? किगाली रवांडा में। रवांडा कहाँ पर है? तो ये भी आपका अफ्रीका महाद्वीप में है। आइए डिस्कस कर लेते हैं आगे कि गैबोन और टोगो कहाँ पर है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आप देख लीजिए कि जो राष्ट्रमंडल देशों का जो समूह है, जिसमें अब देशों की संख्या कितनी हो हो चुकी है, 56 हो चुकी है। तो आपको जो कलर से दिखाई दे रहा है ना, जो जो देशों पर कलर है, ये सब क्या है, राष्ट्रमंडल देश के समूह सदस्य देश है। ये सब आपको दिख रहे होंगे ना, इंडिया भी शामिल है, ये सारा आपको देख पा रहे होंगे, ठीक है।
आगे देख लेते हैं हम लोग टोगो और गैबोन की लोकेशन कहाँ पर है, लोकेशन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपको दिखाई देगा ये है गैबोन। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इक्वेटर इससे निकल रही है गैबोन से। ये यहाँ पर गैबोन आपको देखने को मिलेगा अफ्रीका महाद्वीप में। और साथ ही आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे लेक ऑफ विक्टोरिया, यहाँ पर आपको इसी के जस्ट ऊपर देखने को मिलेगा रवांडा। यहाँ पर हाल ही में बैठक संपन्न हुई है किगाली में, ठीक है। टोगो आप देख ही पा रहे होंगे, ये है टोगो यहाँ पर, ठीक है। तो लोकेशन याद रखिएगा। टोगो की फ्रेंड जो राजधानी है वो लोम है और मुद्रा है West African C F A franc. Togo के वर्तमान में राष्ट्रपति फोरे हैं, गैबोन के वर्तमान में राष्ट्रपति अली बोंगो हैं और गैबोन की जो राजधानी है वो लिब्रे बिल्ले है। राजधानी दोनों की याद रखेंगे, टोगो की लोम है और गैबोन की राजधानी लिब्रे बिल्ले है। चलिए आगे डिस्कस कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राजस्थान, झारखंड और आंध्र प्रदेश के बाद निम्न में से कौन सा राज्य यूरेनियम खनन में प्रवेश करने वाला तीसरा राज्य बन गया है? छपने वाला क्वेश्चन है आगामी परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से, याद रखेंगे। तो फ्रेंड्स झारखंड और आंध्र प्रदेश के बाद यूरेनियम खनन वाला तीसरा राज्य बन गया है राजस्थान राज्य। यहाँ पर काफ़ी बड़ी मात्रा में यूरेनियम के भंडार मिले हैं, याद रखेंगे फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर न्यूज़पेपर की पिक लगाई है, आप देख सकते हैं। दुनिया के नक्शे पर छाएगा Rajasthan. Atom bomb, atomic energy के अलावा दवा, डिफेंस उपकरण, फोटोग्राफी, मेडिकल उपकरणों समेत कई सेक्टर इसका इस्तेमाल होता है। किसका? यूरेनियम का, ठीक है। दुनिया में सबसे ज़्यादा जो यूरेनियम का प्रोडक्शन यानी कि उत्पादन होता है उसमें पहले स्थान पर है कजाकिस्तान, दूसरे स्थान पर है कनाडा और तीसरे स्थान पर है ऑस्ट्रेलिया, याद रखेंगे। चलिए आगे डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड जो यूरेनियम है ना वो झारखंड से कहाँ से निकाला जाता है? तो झारखंड के सिंह भूमि में जो जादूगोड़ा है ये यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। ये कई बार एग्जाम में पूछी गई है कि झारखंड में जादूगोड़ा किस लिए प्रसिद्ध है, तो याद रखेंगे यूरेनियम के भंडार के लिए प्रसिद्ध है। इसके अलावा सेकंड नंबर पर आंध्र प्रदेश है और तीसरे नंबर पर अब आ गया है राजस्थान। यहाँ ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि बारह मिलियन टन यूरेनियम हो सकता है, ठीक है, इतना याद रखेंगे। साथ ही में इसके मिलने से राजस्थान में रोजगार और निवेश दोनों के रास्ते अब खुल गए हैं। यहाँ पर ऑप्शन में एक पॉइंट आपको देखने को मिलेगा केरल। अगर मैं आपसे पूछूं थोरेनियम के भंडार या थोरेनियम किस मिट्टी में पाया जाता है, तो केरल में एक मिट्टी पाई जाती है मोनोजाइट, जिसमें क्या मिलता है आपको? थोरेनियम मिलता है, याद रखेंगे। साथ ही में मध्य प्रदेश के बारे में याद रखते हैं, मध्य प्रदेश में है पन्ना। पन्ना किस लिए प्रसिद्ध है? तो पन्ना हीरे की खानों के लिए प्रसिद्ध है, जो कि कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। तो इतनी जानकारी आप सभी को याद रखनी है।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय उष्णकटिबंधीय दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड जो अंतर्राष्ट्रीय उष्णकटिबंधीय दिवस है ना, इसे मनाते हैं 29 जून को। अन्य ऑप्शंस के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि 21 जून को क्या मनाते हैं, इंटरनेशनल योगा डे मनाते हैं और इसका आयोजन इस बार 2022 में कहाँ पर किया गया था? मैसूर यानी कि कर्नाटक में किया गया था। 5 जून को क्या मनाते हैं? पर्यावरण दिवस मनाते हैं। 16 सितंबर को क्या मनाया जाता है? तो ओजोन दिवस मनाया जाता है। तो चारों डेट आप सभी को याद रखनी है क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण है। फ्रेंड जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र होता है ना, ये मोटे तौर पर मकर रेखा और कर्क रेखा के बीच के इलाकों के रूप में परिभाषित किया जाता है। जैसा कि आप सभी वर्ल्ड मैप में देख पा रहे होंगे, ये पिंक कलर से जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है ना, तो ये वाला जो एरिया है ना, इसे उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। आइए और समझते हैं इसको डिटेल से। तो आप देख सकते हैं इसमें ये है इक्वेटर, यहाँ पर आपको मिलेगा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और उसके जस्ट नीचे आप देखेंगे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। तो फ्रेंड जो ये वाला एरिया है ना, इसे उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। याद रखेंगे फ्रेंड्स, बहुत महत्वपूर्ण है ये एरिया। सबसे ज़्यादा जो आपको जैव विविधता देखने को मिलेगी ना, वो यहीं पर आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए इस मैप में भी आप लोग समझ सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे उष्णकटिबंध, उष्णकटिबंध, इसके ऊपर आपको मिलेगा उत्तरी शीतोष्ण कटिबंध, फिर मिलेगा उत्तरी शीत कटिबंध, ठीक है। तो इस प्रकार से आप सभी याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, केंद्र के फैसले के अनुरूप किस राज्य सरकार ने single use plastic buy back योजना शुरू की है? तो फ्रेंड जो बाय बैक योजना शुरू की गई है ना सिंगल यूज प्लास्टिक के लिए, वो शुरू की गई है हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा। आपको ज्ञात होगा कि कुछ समय पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था कि 1 जुलाई 2022 से जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक होती है ना, उस पर केंद्र सरकार पूरी तरह से प्रतिबंध लगा देगी। सिंगल यूज़ प्लास्टिक का मतलब आप लोग समझ रहे होंगे, जैसे जो कैरी बैग होते हैं और जो कप वगैरह होते हैं ये सारे, और जैसे पानी की बोतल है, तो ये सिंगल यूज़ मतलब इनका एक बार ही यूज़ कर सकते हैं, तो उसे सिंगल यूज़ प्लास्टिक कहा जाता है। आइए आगे डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में कि ये योजना है क्या। तो single use plastic buy back scheme के तहत हिमाचल प्रदेश सरकार स्कूलों और कॉलेजों के छात्रों से सिंगल यूज़ प्लास्टिक आइटम खरीदेगी। फ्रेंड जो स्कूल और कॉलेज के छात्र हैं ये कहाँ से लेकर आएंगे? तो ये अपने घर से लेकर आएंगे। और जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक के जो आइटम होंगे ना, ये अपने घर से इकट्ठा करके लाएंगे। फिर जो हिमाचल प्रदेश सरकार है ना, वो पिछहत्तर रुपये प्रति किलो के हिसाब से उनको भुगतान करेगी, ठीक है। युवाओं में पर्यावरण संरक्षण की आदत डालने के उद्देश्य से यह योजना शुरू की गई है। और फ्रेंड जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक है, इसे डिस्पोजेबल प्लास्टिक के रूप में भी जाना जाता है। साथ ही में आप सभी याद रखेंगे कि भारत में हर साल 9.46 मिलियन टन प्लास्टिक कचरा पैदा होता है, जिसमें से तैंतालीस फीसदी सिंगल यूज़ प्लास्टिक होता है।
अगर मान लीजिए जैसे एक जुलाई से गवर्नमेंट ने ये जो लगा दिया है प्रतिबंध, अगर इसका कोई उल्लंघन करता है तो उसे पर्यावरण संरक्षण अधिनियम यानी कि 1986 के तहत दंडित किया जाएगा, जो पाँच साल की कैद या एक लाख रुपए जुर्माना या दोनों भी हो सकता है। माइक्रोप्लास्टिक क्या है? तो प्लास्टिक के वे कण होते हैं जिनका व्यास पाँच मिलीमीटर से कम होता है। चलिए आगे डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किसने India's booming gig and platform economy शीर्षक से एक रिपोर्ट लॉन्च की है? तो फ्रेंड्स जो ये रिपोर्ट है ना, ये पहली बार लॉन्च की गई है नीति आयोग के द्वारा। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस रिपोर्ट के बारे में। यह अपनी तरह का पहला अध्ययन है जो भारत में गिग प्लेटफॉर्म अर्थव्यवस्था पर व्यापक दृष्टिकोण और सिफारिशें प्रस्तुत करता है। रिपोर्ट क्षेत्र के वर्तमान आकार, रोजगार सृजन क्षमता का अनुमान लगाने के लिए एक वैज्ञानिक पद्धति संबंधी दृष्टिकोण प्रदान करती है। इस रिपोर्ट में अनुमान लगाया गया है कि वर्ष 2020-21 में गिग अर्थव्यवस्था में 77 लाख कर्मचारी कार्यरत थे। इनका गैर कृषि कार्यबल में 2.6 परसेंट या भारत के कुल कार्यबल में 1.5 परसेंट योगदान है। गिग कार्यबल की संख्या बढ़कर, फ्रेंड्स इस रिपोर्ट में कहा गया है कि जो गिग कार्यबल है इसकी जो संख्या है वो दो हज़ार उनतीस तीस तक 2.35 करोड़ हो जाने की उम्मीद है। अब आपको यहाँ पर एक पॉइंट बता दूं, आप सभी के मन में क्वेश्चन भी उठ रहा होगा कि गिग इकोनॉमी क्या है। तो गिग जो अर्थव्यवस्था है, ऐसी अर्थव्यवस्था जहां स्थायी कर्मचारियों की बजाय फ्रीलांसर गैर अस्थायी कर्मचारियों को भी नियुक्त किया जाता है, वो गिग इकोनॉमी कहलाती है। फ्रेंड्स एक बार आप सभी गूगल पर जाकर इसके बारे में डिटेल से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर आपको डिटेल से बताऊंगी ना तो क्लास फिर लंबी हो जाती है ना। चलिए आगे डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। संस्कृत भाषा में अनाउंसमेंट करने वाला दुनिया का पहला हवाई अड्डा कौन सा बन गया है? तो फ्रेंड्स हिंदी और अंग्रेजी के बाद संस्कृत भाषा में भी अनाउंसमेंट करने वाला दुनिया का पहला जो हवाई अड्डा यानी कि एयरपोर्ट बन गया है वो बन गया है लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट, जो कि कहाँ पर है फ्रेंड्स? तो ये उत्तर प्रदेश वाराणसी में है। इसका उद्देश्य क्या है? तो संस्कृत भाषा को दुनिया में पहचान देना है। अब डिस्कस कर लेते हैं स्पेशल डोज फोर एग्जाम में अन्य एयरपोर्ट के बारे में जो कि हाल ही में न्यूज़ में बने रहे थे। भारत और दक्षिण एशिया के सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डे का खिताब किसने जीत लिया है? केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो कि कहाँ पर है? बेंगलोर में है।
आगे डिस्कस करेंगे, पवन ऊर्जा का उपयोग करने वाला हाइब्रिड बिजली परियोजना शुरू करने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा कौन सा बन गया है? मुंबई का छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। ऑन टाइम प्रदर्शन के लिए वैश्विक सूची में आठवें स्थान पर रहा है चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। भारत का पहला सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री हवाई अड्डा है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। पूरी तरह से हाइड्रो और सौर ऊर्जा से चलने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा बन गया है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस देश ने जुलजाना नामक ठोस ईंधन संचालित रॉकेट को अंतरिक्ष में लॉन्च किया है? तो ये जो लॉन्च किया गया है वो किया गया है ईरान के द्वारा। याद रखेंगे ईरान ने इसे लॉन्च किया है। अच्छा, न्यू नूरी रॉकेट किसने लॉन्च किया था? तो साउथ कोरिया के द्वारा हाल ही में किया गया था। अग्नि फाइव मिसाइल का किसने लॉन्च किया था? तो इंडिया के द्वारा किया गया था। और हाइपरसोनिक मिसाइल को किसने लॉन्च किया था? तो वो रसिया के द्वारा किया गया था। ठीक है, तो इतनी जानकारी आप सभी याद रखेंगे। और यह जो रॉकेट लॉन्च किया गया है ना, ये सफ़ीर और सिमोग्र के बाद ईरान में विकसित तीसरा नागरिक उपग्रह प्रक्षेपण यान है। ईरान की लोकेशन आप सभी मैप में देख सकते हैं, ये है ईरान। ईरान में एक बंदरगाह है जिसका नाम है क्या है फ्रेंड? चावार बंदरगाह, याद रखेंगे। ग्वादर बंदरगाह पाकिस्तान में है, ये अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। चलिए आगे डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? तो फ्रेंड जो weight lift international weight lifting federation है ना, इसके नए अध्यक्ष बन गए हैं मोहम्मद जलूद। इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो इन्होंने उर्सुला पाप का स्थान लिया है। आगे डिस्कस करेंगे अन्य नियुक्तियों के बारे में। गिलबर्ट एफ होंगवो बन गए हैं अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के महानिदेशक। सतीश पाई बने हैं अंतर्राष्ट्रीय यूरेनियम एल्यूमिनियम संस्थान के नए अध्यक्ष। लवलीना बोरगोहन बन गई हैं अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सिंग एसोसिएशन की एथलीट समिति की नई अध्यक्ष। के एन राघवन बन गए हैं अंतर्राष्ट्रीय रबड़ अध्ययन समूह के अध्यक्ष। लीसा स्टालेकर बन गई हैं federation of international cricket association की पहली महिला अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी रिलायंस जियो के नए चेयरमैन कौन होंगे? तो फ्रेंड जो रिलायंस जियो है इसके नए चेयरमैन होंगे आकाश अंबानी, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। क्योंकि इससे पहले कौन थे? तो मुकेश अंबानी थे, इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और आकाश अंबानी होंगे अब जियो रिलायंस के नए चेयरमैन। ठीक है, जियो की जो स्थापना की गई थी वो 2007 में की गई थी और जियो का जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई महाराष्ट्र में है। आगे डिस्कस कर लेते हैं top 10 Statick GK question. Arjun award किसको दिया जाता है? राष्ट्रीय स्तर पर सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी को। भारत में पहली भारत में महिला हॉकी क्लब की स्थापना कब हुई थी? 1975 में। ओलंपिक ध्वज में गोलों की संख्या कितनी होती है? पाँच। द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है सर्वश्रेष्ठ गुरु को या शिक्षक को। कोशिका में राइबोसोम का क्या कार्य है? प्रोटीन का संश्लेषण। नाबार्ड की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में की गई थी। किसी अर्थव्यवस्था में मुद्रा के मूल्य और कीमत स्तर के बीच का संबंध होता है प्रतिलोम। कौन माल के आयात हेतु विदेशी विनिमय को स्वीकृति देता है? Reserve bank. कौन सी समिति बैंकिंग क्षेत्र में सुधार से संबंधित है? नरसिम्हन समिति। क्रेडिट कार्ड किस नाम से जाना जाता है? प्लास्टिक मनी के नाम से। कल की क्लास में मैंने जो क्वेश्चन आपसे पूछे थे उनके आंसर देख लेते हैं। रुमेली धर ने किस खेल से संन्यास की घोषणा की है? क्रिकेट से। जून 2022 में जारी नवीनतम फीफा विश्व कप रैंकिंग में भारतीय फुटबॉल टीम का स्थान क्या है? 104 है। संविधान के किस आर्टिकल में धन विधेयक के बारे में बताया गया है? आर्टिकल 110 में। लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्यागपत्र देता है लोकसभा उपाध्यक्ष को। अब आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन हैं जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। इनमें से किसको जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत भारतीयों के लिए नारा किस संस्था ने दिया था? नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, अग्लुआस की धारा किस महासागर में बनती है? तो फ्रेंड्स इन सब के आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही क्लास को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं Next class में, तब तक के लिए thank you so much.